हेलो फ्रेंड, आज मैं आपको उपचयन और अपचयन रिएक्शन के बारे में बताने वाला हूँ, ठीक है। उपचयन और अपचयन इन दोनों रिएक्शनों को मैं आपको समझाऊँगा और इसका एग्जाम्पल सहित मैं आपको सारा कुछ इसका बताऊंगा, ठीक है गाइस। तो वीडियो को शुरू से और लास्ट तक आप ज़रूर देखिए। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम चलते हैं उपचयन की ओर। उपचयन किसे कहते हैं, क्या इसका एग्जाम्पल है, सारा कुछ समझाऊंगा अच्छे से डिटेल से और स्टेप बाय स्टेप सारा कॉन्सेप्ट मैं आपका क्लियर करूंगा। तो गाइस वीडियो को एंड तक आप ज़रूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। उपचयन, इसका एक दूसरा नाम भी है ऑक्सीकरण, या फिर आप इसे अंग्रेजी में आप इसे oxidation भी कह सकते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं अंग्रेजी में? oxidation. तो आप इसे याद रखेंगे कि oxidation, ऑक्सीकरण या उपचयन तीनों एक ही चीज़ है, ठीक है। एग्ज़ाम में अगर आपसे कोई भी चीज़ पूछ ले तो आप इसमें कंफ्यूज ना होइए, क्योंकि तीनों एक ही चीज़ है। एग्ज़ामिनर क्या करता है, कभी-कभी अलग-अलग नाम से इसे पूछ लेता है, तो स्टूडेंट इसमें कंफ्यूजन हो जाते हैं कि इसका कौन सा है, ठीक है। तो आप इसमें कंफ्यूज ना हो, उपचयन या ऑक्सीकरण या फिर oxidation एक ही चीज़ है, ठीक है। oxidation एक ही चीज़ है तीनों। तो चलिए गाइस सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। सबसे पहले इसकी डेफिनेशन अगर हम देखें तो डेफिनेशन क्या कह रही है, ध्यान से देखिए। तो चलिए, जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन का योग होता है या ऑक्सीजन की वृद्धि होती है तो इसे ऑक्सीकरण या उपचयन कहते हैं। क्या है, अच्छे से समझिए कि जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन का योग हो, मतलब मैं आपको समझाता हूँ कि ऐसी कोई रिएक्शन जिसमें क्या हो रहा हो, ऑक्सीजन का योग हो रहा हो, ठीक है, ऑक्सीजन का योग हो रहा है, उसे हम क्या कहते हैं, ऑक्सीकरण कहते हैं। यहाँ पे एग्जाम्पल के थ्रू भी समझिए कि ऐसी अभिक्रिया, यहाँ पे एग्जाम्पल मैंने दे रखा है, ठीक है। यहाँ पे एग्जाम्पल मैं देता हूँ। यहाँ पे एक रिएक्शन है two C U plus O two gives to two C U O. तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो ये टू सी यू है यानी कि कॉपर है, उसके साथ जो ऑक्सीजन गैस है वो क्या है, मिलकर क्या बना रही है, two C O copper oxide बना रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आप एक चीज़ देखिए कि कॉपर के साथ ऑक्सीजन का योग हो रहा है, या फिर हम कह सकते हैं कि ऑक्सीजन की वृद्धि हो रही है, तो इसे ही हम क्या कहते हैं, उपचयन या फिर ऑक्सीकरण कहते हैं। एक बार फिर से समझा देता हूँ कि वे रिएक्शन जिसमें ऑक्सीजन का योग हो उसे हम क्या कहते हैं, ऑक्सीकरण कहते हैं, ठीक है। तो ऑक्सीजन ऑक्सीकरण अभिक्रियाएं कौन सी है, जिसमें ऑक्सीजन का योग हो या फिर ऑक्सीजन की वृद्धि हो, ठीक है। यहाँ पे एग्जाम्पल के through two C U plus O two gives to two C O, इसमें क्या हो रहा है कि ऑक्सीजन इस कॉपर के साथ जुड़कर क्या बना रही है, टू सी ओ यानी कि कॉपर ऑक्साइड बना रही है। तो ये आपकी ऑक्सीकरण अभिक्रिया है। एग्जाम में भी आप इसी तरह से लिखिए, क्योंकि अगर आप इस टाइप से लिखेंगे तो आपके नंबर जो है काफ़ी अच्छे आएंगे और आपको काफ़ी अच्छा मार्क्स मिलेगा, ठीक है। तो ये तो आपका उपचयन था। इसके बाद अगर हम अपचयन पे चलें तो अपचयन देखिए क्या कह रहा है कि अपचयन जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन का ह्रास या कमी होती है तो इसे अपचयन कहा जाता है। क्या कह रहा है, एक बार ध्यान से देखिए कि जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन का ह्रास या कमी होती है तो इसे अपचयन कहा जाता है। मतलब बहुत सिंपल है कि जब कोई रिएक्शन में, मतलब कोई रिएक्शन में ऑक्सीजन हट जाए, ऑक्सीजन की कमी हो, ठीक है, या हरासमेंट हो, सॉरी हरासमेंट तो नहीं पर हरास हरास हो, ठीक है, तो अगर किसी रिएक्शन में ऑक्सीजन का ह्रास हो या फिर उसकी कमी हो, या हम कह सकते हैं कि यदि किसी अभिक्रिया में ऑक्सीजन वहाँ से क्या हो जाती है, हट जाती है, कमी हो जाती है, तो ऐसी अभिक्रियाओं को हम क्या कहते हैं, अपचयन कहते हैं। जैसा कि ऑक्सीकरण में क्या हो रहा था, ऑक्सीजन का योग हो रहा था, तो यहाँ पे जस्ट अपोजिट ऑक्सीजन की कमी हो रही थी, ठीक है। तो आप इसे ऐसे भी समझ सकते हैं, एक चीज़ को समझ लीजिए ऑक्सीकरण या अपचयन, अपचयन को समझ लीजिए। अगर आपने कोई भी एक चीज़ समझ ली तो दूसरी जो चीज़ है उसके जस्ट विपरीत होगी, ठीक है। एक में ऑक्सीजन जुड़ेगी और दूसरे में ऑक्सीजन हटेगी, ठीक है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल के थ्रू देखेंगे, C U O plus H two, ठीक है, गिब्स है C U plus H two. तो यहाँ पे देखिए जो कॉपर ऑक्साइड है उसके साथ किसकी रिएक्शन हो रही है, हाइड्रोजन गैस की, ठीक है, हाइड्रोजन गैस की। तो यहाँ से देखिए एक तो बन रहा है सी यू और दूसरा बन रहा है आपका एच टू ओ। तो यहाँ पे आप एक चीज़ नोटिस करिए, जो सी यू ओ है उसमें ओ यहाँ से हट रही है, मतलब ओ की यहाँ पे कमी हो रही है। तो यहाँ पे देखिए जो सी यू ओ था वो अब यहाँ पे सी ओ बच गया, मतलब यहाँ से ऑक्सीजन की जो है ये ऑक्सीजन, ये वाला ऑक्सीजन यहाँ से यहाँ से हट गया है और, और हाइड्रोजन के साथ मिल गया है। तो यहाँ पे किसका अपचयन हो रहा है, इसका अपचयन हो रहा है, इससे ऑक्सीजन की कमी हो रही है और इसमें ऑक्सीजन जुड़ रहा है, ठीक है। तो ये तो आपका अपचयन था, समझ में आ गया क्या है अपचयन और उपचयन। उपचयन मतलब ऑक्सीकरण का योग, ऑक्सीजन का योग, और सॉरी और अपचयन मतलब ऑक्सीजन की कमी, ठीक है। एक जस्ट एक दूसरे के विपरीत हैं, ठीक है, एक दूसरे के विपरीत हैं। तो ये तो अपचयन और उपचयन था। अब हम बात करेंगे रेडॉक्स अभिक्रिया की, ठीक है। रेडॉक्स अभिक्रिया किसे कहते हैं, क्या होता है रेडॉक्स अभिक्रिया, चलिए देखते हैं। तो चलिए, वे अभिक्रियाएं जिनमें उपचयन और अपचयन साथ साथ होता है रेडॉक्स अभिक्रियाएं कहलाती है। क्या कह रहा है कि वे रिएक्शन जिनमें उपचयन, उपचयन किसे कहते हैं, अभी मैंने आपको बताया था ऑक्सीकरण को, ठीक है। ऑक्सीकरण को क्या कहते हैं, उपचयन कहते हैं। उपचयन और अपचयन, अपचयन किसे कहते हैं, रिडक्शन, ठीक है, रिडक्शन reduction, ठीक है। तो वे रिएक्शन जिनमें अपचयन और उपचयन क्या होता है, साथ साथ होता है। एक तो अपचयन साथ में होता है और दूसरा उपचयन साथ में होता है। जिनमें ये रिएक्शन साथ साथ होंगी वैसी अभिक्रियाओं को हम क्या कहते हैं, रेडॉक्स अभिक्रियाएं कहलाती है, ठीक है। रेडॉक्स अभिक्रियाएं क्या होती है, जिनमें अपचयन और उपचयन दोनों साथ साथ होता है। कभी कभी एग्जाम में ये क्वेश्चन जो है बहुत बार पूछा गया है कि बताइए कि रेडॉक्स अभिक्रियाएं क्या होती है, तो आप इस तरह से आंसर लिखेंगे कि वह अभिक्रियाएं जिनमें उपचयन और अपचयन साथ साथ होती हैं रेडॉक्स अभिक्रियाएं कहलाती है। और उसके बाद आप एक एग्जाम्पल दे देंगे, ठीक है, एक या दो एग्जाम्पल आप दे सकते हैं। यहाँ पे देखिए C U O plus H two, ठीक है, यहाँ पे क्या हो रहा है कि C U O plus H two की रिएक्शन हो रही है, तो यहाँ से सी यू और प्लस एच टू ओ बन रहा है। अब मैं यहाँ पे आपको समझाता हूँ कि यहाँ पे रेडॉक्स अभिक्रिया किस प्रकार से हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए कि जो सी यू ओ है वहाँ से ओ हट के इसके साथ मिल रहा है, ठीक है, मिल रहा है ना। तो यहाँ से ऑक्सीजन की कमी हो रही है इससे, तो मतलब इसका अपचयन हो रहा है और जो हाइड्रोजन में ऑक्सीजन का योग हो रहा है। यहाँ पे देखिए पहले एच टू था, अब एच टू ओ हो गया, यानी कि ओ जुड़ गया है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, उपचयन हो रहा है, इसका ऑक्सीकरण हो रहा है। ये देखिए यहाँ पे ऑक्सीकरण और इसका अपचयन हो रहा है, क्योंकि यहाँ से ऑक्सीजन की कमी हो रही है और इसमें ऑक्सीजन जुड़ रहा है। तो इस प्रकार से ये रेडॉक्स अभिक्रिया है। ऐसा ही एक दूसरा एग्जाम्पल है Z N O plus C, zinc oxide plus C, ठीक है, कार्बन की रिएक्शन कराई जा रही है। तो यहाँ से क्या देखिए कि Z N O plus C की अगर रिएक्शन होती है तो यहाँ से आपका प्रोडक्ट कौन कौन सा बनता है, एक तो जिंक बनता है, एक कार्बन मोनोऑक्साइड बनता है। तो यहाँ से एक चीज़ देखिए कि जो जेड एन ओ था वो अब किस में चेंज हो गया है, जेड एन में चेंज हो गया है, मतलब यहाँ से एक ऑक्सीजन हट गया है। तो ऑक्सीजन हटने को हम क्या कहते हैं, अपचयन कहते हैं, ठीक है। तो इसका क्या हो रहा है, जेड एन ओ का अपचयन हो रहा है। और साथ में अगर इसमें देखें कार्बन में, तो कार्बन यहाँ पहले कार्बन था, अब यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड बन गया है, तो मतलब यहाँ पे ऑक्सीजन जुड़ गया है। तो ऑक्सीजन जुड़ने को हम क्या कहते हैं, ऑक्सीकरण कहते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों साथ साथ हो रहा है। तो ऐसी अभिक्रियाओं को हम क्या कहते हैं, रेडॉक्स अभिक्रिया कहलाती है। तो फ्रेंड्स ये था आपका उपचयन, अपचयन और रेडॉक्स अभिक्रिया। आई होप कि आपको समझ आ गया होगा उपचयन और अपचयन क्या है और रेडॉक्स अभिक्रिया क्या है। अगर आपका कोई डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर पूछिए, और अगर वीडियो अच्छी लगी है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में।